नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हर्ष चौधरी और STUDY GARAGE में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको होली की ढेरों शुभकामनाएं। तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि मैंने अर्टिगा को छोड़कर इस marazzo को क्यों चुना, उसके पीछे क्या-क्या कारण है और क्या वजह थी। तो आइए बिना टाइम वेस्ट करे video की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि मेरी जो पहली चॉइस थी वो अर्टिगा ही थी। उसकी काफ़ी सारी वजह थी, जैसे कि एक तो उसके अंदर सीएनजी अवेलेबल था जिसके कारण माइलेज काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता। दूसरा कारण ये था कि काफ़ी सस्ती थी, 9-10 लाख रुपए में आपको 7 सीटर और नामी गाड़ी मिल जाती। और तीसरा कारण था उसकी जो लुक्स थी वो मुझे काफ़ी पसंद थी। इसके अलावा बात करें तो अर्टिगा में एक और अच्छी खास बात थी, उसका जो बूट स्पेस था वो marazzo के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा था। तो ये थे कुछ कारण जिसके कारण मुझे अर्टिगा ज़्यादा पसंद थी और मैं अर्टिगा लेने की सोच रहा था। लेकिन इसके साथ-साथ कई ऐसे कारण भी थे जिसके कारण मैंने अर्टिगा को छोड़कर इस marazzo को चुना। तो दोस्तों, सबसे पहला कारण ये था कि जब हम अर्टिगा बुक कराने गए तो उसका जो वेटिंग पीरियड था वो लगभग 6 से 8 महीने का वो लोग बता रहे थे। वहीं marazzo जो थी वो 1 से 2 महीने के अंदर हमें मिल जाती। तो सबसे पहला कारण तो ये था marazzo की तरफ जाने का। अब अगर बाहर के डायमेंशंस की बात करें तो अर्टिगा के जो व्हील हैं वो 15 इंच के आते हैं और वहीं marazzo के जो व्हील्स हैं वो 17 इंच के आते हैं। तो जो दोस्तों बड़े टायर रहते हैं वो काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं हाईवे पर, गाड़ी आपकी काफ़ी चिपक कर चलती है। तो सबसे पहला कारण तो ये था marazzo चुनने के पीछे। इसके अलावा अगर बात करें तो अर्टिगा की जो हाइट है वो marazzo के कंपेयर में काफ़ी नीची है, वहीं marazzo काफ़ी ऊंची है। और जब आप marazzo चलाते हैं तो आपको काफ़ी कमांडिंग पोजीशन मिलती है, पूरी रोड की विजिबिलिटी बहुत अच्छी रहती है और काफ़ी आप ऊंचा बैठते हैं। वहीं अर्टिगा में ड्राइविंग सीट पर बैठकर आपको ऐसा लगता है कि आप काफ़ी नीचे बैठ गए हैं। इसके अलावा अगर हम सीट्स की बात करें तो marazzo की जो सीट्स हैं वो काफ़ी कंफर्टेबल है, आपको हैंड रेस्ट भी मिल जाता है और उसकी सीट्स की बनावट भी इतनी अच्छी है कि आपको थकावट नहीं होती है। इसके अलावा सेकेंड रो और थर्ड रो की बात करें तो marazzo में जो स्पेस है वो काफ़ी अच्छा है अर्टिगा के मुकाबले। बीच वाली रो में 3 पैसेंजर आराम से बैठ सकते हैं। अर्टिगा के अंदर भी बीच वाली रो में 3 पैसेंजर बैठ सकते हैं, लेकिन इतना कंफर्टेबली नहीं बैठ सकते जितना कि marazzo में बैठ सकते हैं। अब अगर हम बात करें लास्ट रो की, तो लास्ट रो में अर्टिगा के अंदर सिर्फ 2 पैसेंजर बैठ सकते हैं, वो भी फंस कर। वहीं marazzo के अंदर 3 पैसेंजर काफ़ी कंफर्टेबली बैठ जाते हैं।
ये सब के अलावा जब आपको थर्ड रो में एंटर करना होता है तो सेकेंड रो की सीट को आप नीचे करके अंदर घुसते हैं। तो marazzo में वो जो सीट है वो पूरी तरीके से आगे हो जाती है, वहीं अर्टिगा में वो आधी ही नीचे होती है, जिसकी वजह से पीछे जाने के लिए काफ़ी दिक्कत होती है। तो स्पेस जो है वो marazzo में बहुत अच्छा है, जो कि एक काफ़ी इम्पोर्टेंट पॉइंट था मेरे लिए marazzo को चुनने के पीछे। इसके अलावा अगर एसी की बात करें तो marazzo के अंदर आता है रूफ माउंटेड एसी, जो कि उसका पेटेंट किया हुआ है और काफ़ी यूनिक है, जिसके कारण जो लास्ट रो में भी पैसेंजर बैठता है उसे भी गर्मी नहीं लगती और काफ़ी अच्छा कूलिंग मिल जाता है। वहीं अर्टिगा में सेकेंड रो के ऊपर एसी मिलता है, थर्ड रो के ऊपर नहीं मिलता। तो सेकेंड रो पे जो पैसेंजर बैठते हैं उन्हें ज़्यादा कूलिंग लगती है, वहीं थर्ड रो पे जो पैसेंजर बैठते हैं उन्हें कम कूलिंग लगती है। तो एसी जो है वो अर्टिगा का अच्छा है, पर उससे भी अच्छा marazzo का लगा। दोस्तों, जब भी आप गाड़ी लेते हैं तो आपको हर पैसेंजर के बारे में सोचना चाहिए। लास्ट रो में जो पैसेंजर बैठता है उसके बारे में भी आपको सोचना चाहिए। ज़्यादातर लोग लास्ट रो में बैठना अवॉइड करते हैं क्योंकि वो काफ़ी कंजस्टेड होता है और उसमें वहाँ पे एसी की कूलिंग भी नहीं मिलती है। तो ऐसी कोई दिक्कत इस marazzo में थी नहीं, इसमें भरपूर स्पेस था और भरपूर कूलिंग था। दोस्तों, marazzo खरीदने से पहले मैंने दोनों गाड़ियों की टेस्ट ड्राइव ली थी। तो जब मैं अर्टिगा चला रहा था तो ड्राइविंग सीट पर बैठकर मुझे ऐसा लगा कि मैं काफ़ी नीचे बैठ गया हूँ और सेवन सीटर गाड़ी वाली कोई फीलिंग थी ही नहीं। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं कोई एक्सटेंडेड ऑल्टो में बैठा हूँ। वहीं marazzo के अंदर बैठने पर ऐसी फीलिंग आती है जैसे आप एसयूवी चला रहे हैं। काफ़ी ऊंची रहती है, काफ़ी स्पेस अच्छा है और विजिबिलिटी जो रहती है वो काफ़ी अच्छी रहती है। इसके अलावा टेस्ट ड्राइव में मैंने ये भी चीज़ नोट करी कि जब आप गाड़ी को 50 के ऊपर ले जाते हैं तो अर्टिगा के अंदर रोड नॉइज़ और इंजन नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा आती है marazzo के मुकाबले। marazzo में एकदम आपको साउंड माहौल मिलता है, जरा सी भी आवाज़ नहीं आती है। आवाज़ आती है पर अर्टिगा के मुकाबले कम आती है। इसके अलावा दोस्तों माइलेज की एक बात थी, माइलेज अर्टिगा का जो था वो ज़्यादा था, पर जब ओनर से मैंने पता करा, marazzo के ओनर से भी पूछा और अर्टिगा के ओनर से भी पूछा, तो जानने में आया कि marazzo जो है वो 17-18 का एवरेज देती है और अर्टिगा जो है वो भले ही कंपनी 22-25 के आसपास क्लेम करती है, पर रियल लाइफ में 17-18 या मैक्सिमम 20 के आसपास देती है। तो जब दोनों गाड़ियों का एवरेज बिल्कुल सेम था तो मैंने marazzo की तरफ जाना ज़्यादा उचित समझा।
इसके अलावा दोस्तों, जब आप marazzo के अंदर बैठते हैं तो marazzo का जो इंटीरियर है, डैशबोर्ड से लेके एसी तक और सीट्स तक, आपको काफ़ी प्रीमियम फील होता है। वहीं अर्टिगा के अंदर इस चीज़ की कमी देखी गई थी, इसलिए हमने अर्टिगा को रिजेक्ट किया और marazzo को चुना। और अर्टिगा को ना चुनने का एक और मेजर कारण था कि अर्टिगा जो है वो काफ़ी कॉमन सी गाड़ी हो गई थी, क्योंकि 10 लाख के अंदर आपको सेवन सीटर एमपीवी मिल जाती थी, तो काफ़ी लोग उसे पसंद करते थे और काफ़ी बिकने वाली गाड़ी थी, तो वो एक कॉमन सी बात हो गई थी। वहीं marazzo कम बिक रही थी, ज़्यादा लोगों के पास थी नहीं, तो यूनिक चीज़ें जो हैं वो मुझे पर्सनली ज़्यादा पसंद आती है, तो इस वजह से उस सेगमेंट में हमने marazzo को प्रेफर किया। अब दोस्तों अगर प्राइस की बात करें तो अर्टिगा जो है वो आपको 9 से 10 लाख के अंदर आपको मिल जाती है, जो कि काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वाली गाड़ी है। लेकिन अगर आपका बजट हाई है, थोड़ा 15-16 तक अगर जा सकते हैं, तो मैं समझता हूँ marazzo जो है वो अर्टिगा के मुकाबले बेटर ऑप्शन है। हाँ, अगर आपको बजट की प्रॉब्लम है, आप दस, 10 लाख के आसपास सोच रहे हैं सेवन सीटर लेने का, तो अर्टिगा से बेस्ट कोई गाड़ी नहीं है। लेकिन आपका बजट थोड़ा सा हाई है तो आप marazzo पर डेफिनेटली जा सकते हैं, उसमें कोई किसी तरह का कोई डर आपको नहीं रखना चाहिए। आमतौर पर लोगों में ऐसा डर देखा गया है marazzo के लिए, लोग ऐसा सोचते हैं कि marazzo जो है वो कभी भी बंद हो सकती है, इसका मैन्युफैक्चरिंग क्लोज हो सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जितनी भी गाड़ियां हैं जो मार्केट में अपना नाम बनाकर बैठी है, जैसे कि स्कॉर्पियो, एक्सयूवी और भी कई गाड़ियां, वो कभी ना कभी तो नई थी और मार्केट में उन्होंने अपना नाम बनाया। तो marazzo भी आज नहीं है और ये आने वाले समय में बहुत ही ज़्यादा बिकने वाली गाड़ी बन सकती है। तो दोस्तों ये कुछ बातें थी जिनको मैंने गाड़ी खरीदते टाइम कंसिडर किया और उसके लिए मैंने थोड़े पैसे ज़्यादा देना ठीक समझा। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स के थ्रू अपने सुझाव दीजिए। दोस्तों आने वाले समय में हम ऐसे ढेरों वीडियोस बनाते रहेंगे, तो हमारे साथ जुड़े रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद।